हेलो फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Neelam's tips and vlog पर। गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि वाशिंग मशीन में यानी सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन में आप अपने ब्लैंकेट को कैसे ड्राई क्लीन कर सकते हो अपने हाथों से। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इसकी हेल्प से आप भारी से भारी कंबल को वाशिंग मशीन में अपने हाथों से अच्छे से जो है क्लीन कर सकते हो। आपके कंबल बिल्कुल नए जैसे चमकने लगेंगे। तो बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है गाइस। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि यहाँ पर ऐसी ही यूजफुल वीडियो हमेशा देखने को मिलती रहती हैं। और वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम भारी से भारी कंबलों को या डबल बेड के ब्लैंकेट को हम वाशिंग मशीन में कैसे क्लीन कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, मैंने यहाँ पर एक हैवी ब्लैंकेट ले रखा है जो कि डबल बेड का ब्लैंकेट है, काफ़ी हैवी है। इसको जब भी मैं हाथ से धुलती थी मैं बिल्कुल इसको उठा नहीं पाती हूँ, इतना ज़्यादा ये हैवी हो जाता है धुलते समय। तो हाथों से धुलना तो ये मेरे बस की बात नहीं है, वो भी अकेले धुलना तो बिल्कुल भी बस की बात नहीं है। लेकिन जब भी आप ब्लैंकेट धुलते हो, हाथों से धुलते हो तो तो हम किसी न किसी की हेल्प लेते हैं ताकि हम उसको अच्छे से धुल सकें, अच्छे से खंगाल सकें और धूप में डाल सकें। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ हैवी ब्लैंकेट को वाशिंग मशीन में धुलने का बहुत आसान तरीका बताऊंगी, क्योंकि हैवी ब्लैंकेट को आप वाशिंग मशीन में ऐसे नहीं धुल सकते हो। तो कौन सी ऐसी trick लगानी है जिससे आप वाशिंग मशीन में हैवी ब्लैंकेट को भी बहुत आराम से धुल सकते हो। तो मैंने यहाँ पर वाशिंग मशीन में पानी भर लिया है। तो चलिए देखते हैं मैं कैसे इसको वॉश करने वाली हूँ। तो वाशिंग मशीन में मैंने पानी भर लिया है। आपको पानी बिल्कुल हाई लेवल तक भरना है, क्योंकि ब्लैंकेट काफ़ी हैवी होता है तो बहुत सारा पानी लगता है। तो हाई तक आपको पानी भरना है। मैंने थोड़ा कम भरा था, बाद में मुझे और पानी डालना पड़ा था। तो उसके बाद मैंने इसमें ईजी डाल दिया है। आप ईजी से या फिर डिटर्जेंट से धुल सकते हो। वैसे जो ऊलन कपड़े होते हैं उन्हें आप ईजी से धुलें तो ज़्यादा बेहतर होता है। उसके बाद थोड़ा सा ईजी कम था तो इसमें थोड़ा डिटर्जेंट मैं और डाल रही हूँ। हार्श डिटर्जेंट का यूज नहीं करना, आप ईजी यूज़ करते हो तो सबसे बेस्ट होता है। थोड़ा सा मैंने इसमें डिटर्जेंट भी डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसको चला दिया है और अब मैं इसमें ब्लैंकेट को डाल रही हूँ। तो हैवी ब्लैंकेट है इसलिए मैं पूरा ब्लैंकेट इसमें नहीं डालूंगी, मैं इसमें हाफ ब्लैंकेट डालूंगी। तो आधा कंबल मैं इसमें डाल दूंगी, आधा कंबल धुलूंगी, आधा कंबल मैं बाद में धुलूंगी। लेकिन क्या होता है, कंबल धीरे धीरे खिसक कर मशीन में पूरा का पूरा गिर जाता है। तो इसके लिए क्या करना है, हमें आधा कंबल हम धुलने वाले में डालेंगे और आधा कंबल हम जो ड्राई होने वाला होता है सेक्शन उसमें हम फंसा देंगे। तो उसमें मैंने आधे कंबल को डाल के इसे दबा दिया है, जिससे कंबल हमारा बिल्कुल भी इधर उधर खिसक नहीं रहा है और जिसमें हम ब्लैंकेट को धुल रहे हैं वो बहुत आराम से वॉश हो रहा है। तो आप देख सकते हो इसमें पानी कम है तो इसमें हम और पानी भरेंगे, इसलिए हमको बिल्कुल टॉप तक यानी कि हाई लेवल तक पानी को भर लेना है, क्योंकि ब्लैंकेट जैसे ही मैंने डाला सारा पानी इसने ऑब्जर्व कर लिया है। तो मैं इसमें और पानी भर दूँगी और इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी।
तो जितना भी आपका ब्लैंकेट गंदा है, आप इसको दो बार या तीन बार अच्छे से जो है दो तीन राउंड अच्छे से वॉश कर सकते हो। और आप उलन कपड़े को हमेशा जो है नॉर्मल पानी से यानी ताज़े पानी से धुलें, गर्म पानी से उलन कपड़ों को कभी भी ना धुलें, इससे उसके फैब्रिक हार्श हो जाते हैं और सॉफ्ट डिटर्जेंट का यूज़ करना है या फिर जो है इजी का यूज़ करना है। इससे बहुत आराम से ब्लैंकेट धुल जाते हैं और उनकी जो फैब्रिक है वो भी सॉफ्ट बने रहते हैं। तो मैंने इसमें पानी और भर दिया है और अब मैं इसको दो राउंड तक अच्छे से चलाकर वॉश करूँगी। बिल्कुल हाथ लगाने की आपको ज़रूरत ही नहीं है, आपका ब्लैंकेट बिल्कुल अच्छे से धुल जाएगा। इस तरह से आप हैवी से हैवी ब्लैंकेट को भी आराम से वाशिंग मशीन में धुल सकते हो। तो दो राउंड चलने तक मैं इसको अच्छे से वॉश होने दूँगी और यहाँ पर आप देख सकते हो ड्रायर में जो मैंने ब्लैंकेट आधा फंसा रखा हो, बिल्कुल भी वो खिसक नहीं रहा, बिल्कुल इधर उधर जो है हिल नहीं रहा है। तो ऐसे में आप मशीन में ब्लैंकेट को डालकर अपना कोई दूसरा काम भी कर सकते हो। आपको ना ही पकड़ने की ज़रूरत है और ना ही इसको देखने की कि ये कहीं ये गिर ना जाए। तो ऐसा बिल्कुल भी कोई आपको टेंशन नहीं है, आप आराम से अपना काम कर सकते हो। इस तरह से ब्लैंकेट को जो है यहाँ पर धुलता हुआ छोड़ सकते हो। तो आप देख सकते हो पानी कितना गंदा हो गया है, क्योंकि ब्लैंकेट काफ़ी गंदा था, इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट जो है जमा थी। तो विंटर में तो हमने इसको ओढ़ा ही था, उसके अलावा अभी ये जब से गर्मियाँ आ गई हैं, एक महीने से ये बिल्कुल इधर उधर उठाकर हम रख रहे हैं, कहीं यहाँ कहीं वहाँ। इस तरह में इसमें बहुत सारी डस्ट जमा हो गई है। तो आराम से हम इसको धुल लेंगे। आप चाहें तो ब्लैंकेट की जो स्मेल है उसे निकालने के लिए आप इसमें थोड़ा सा विनेगर भी डाल सकते हो। तो लेकिन मैंने विनेगर का यूज़ नहीं किया क्योंकि क्योंकि ईजी से भी ये बहुत आराम से धुल जाएगा। तो दो बार मैंने इसको वॉश कर लिया है। तो अब जो धुला हुआ हिस्सा है ब्लैंकेट का वो हम निकाल लेंगे। तो इसको हम इस तरह से दबा दबा के सारा जो इसका डिटर्जेंट है वो निकाल देंगे ताकि ये वेस्ट ना हो और जो उसका जो दूसरा हिस्सा हम धुलेंगे तो उसमें इसका यूज हो जाए। तो इस तरह से निचोड़ निचोड़ के हम इसको सारा डिटर्जेंट निकाल लेंगे और आप देख सकते हो कंबल कितना चमकने लगा है, बिल्कुल क्लीन हो गया है। तो हमारी सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन में कंबल को धुलने की आपको ट्रिक कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो एक साइड हमने धुल लिया है, अब दूसरा साइड को हम फिर से मशीन में डाल देंगे और जो धुला हुआ साइड है उसको हम फिर से ड्रायर में फंसा देंगे। तो ड्रायर हमारा बंद है, ड्रायर हमें चलाने की ज़रूरत नहीं है, बस जो धुलने वाला हिस्सा है मशीन का हमने वही ऑन कर रखा है। तो मैंने इसमें जो कंबल धुला नहीं था हिस्सा, वो वाला हिस्सा मैंने इसमें डाल दिया और मैंने फिर से मशीन को चला दिया है। और इसमें पानी कम हो गया है तो मैं इसमें पानी और भर दूंगी और इसमें और मैं इजी डाल दूंगी ताकि जो हमारा दूसरा हिस्सा है कंबल का वो भी बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो जाए, इसका सारा स्मेल और सारा डस्ट निकल जाए। तो इस तरह से आप आराम से हैवी कंबल को भी सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन में धुल सकते हो। तो मेरी ये वाशिंग मशीन जो है वो सेवन के जी की है, सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन है और इसमें मेरा ये जो कंबल है बिल्कुल धुलकर नए की तरह चमकने लगा था। तो मैंने इसको डाल दिया, इसमें पानी मैंने ऑन कर दिया ताकि पानी इसमें हाई लेवल तक भर जाए।
और मैं ईजी भी डाल दूँगी, क्योंकि सारा जो इजी है वो ब्लैंकेट का जो पहला वाला पार्ट है उसी में सब ऑब्जर्व हो जाता है, काफ़ी सारा निकल जाता है। तो और इजी मैं इसमें डाल दूँगी। और अब मैं इसको दो राउंड इसको भी मैं क्लीन करूँगी, क्योंकि दो राउंड मैंने उसको धुला था, दो राउंड में इसको भी धुलूँगी। तो जिस हिसाब से आपका ब्लैंकेट गंदा है, ज़्यादा गंदा है या कम गंदा है, उसके अकॉर्डिंग आप दो या तीन राउंड इसको वॉश कर सकते हो। तो इस तरह से आप हैवी से हैवी ब्लैंकेट को सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन में भी धुल सकते हो गाइस। तो सेवन के जी की ये मशीन है, ये भी आप याद रखिएगा। अगर बहुत ज़्यादा छोटी वाशिंग मशीन है तो आई थिंक कि आपको धुलना मुश्किल होगा। सो गाइज, वीडियो जरा भी हेल्पफुल लग रही हो, जरा भी इंटरेस्टिंग हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो अभी दो राउंड में इसको भी चला लूँगी और आप देख सकते हो गाइस मेरा ब्लैंकेट बिल्कुल क्लीन हो गया है और इसको धुलते धुलते शाम हो गई, क्योंकि बिल्कुल शाम को मैंने इसको धुलना स्टार्ट किया था। तो अभी मैं पूरा जो ब्लैंकेट है इसको मैंने मशीन में डाल दिया, मशीन मैंने बंद कर रखा है और इसको मैं अब खंगाल रही हूँ। तो खंगालने के लिए हमें वाशिंग मशीन से बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं है, किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। बस सारा ब्लैंकेट हमने इसमें डाल दिया है और इसको मैंने टॉप लेवल तक पानी को भर दिया है। उसके बाद इस तरह से दबा दबा कर मैं थोड़ा मैं इसको उलट पलट दूंगी, इससे इसके अंदर बीच बीच में जो भी डस्ट फंसे हुए हैं वह सब आराम से निकल जाएंगे। उसके बाद जो गंदा पानी था वो मैंने निकाल दिया। तो दो बार मैंने इसको वॉश कर लिया है, तो मैं थर्ड टाइम फिर से इसको वॉश कर लूँगी। तो आप देख सकते हो जो पानी बिल्कुल क्लीन हो गया है, बिल्कुल ही क्लीन है। थर्ड टाइम आप देख सकते हो पानी बिल्कुल क्लीन है, क्योंकि इसका सारा डस्ट, सारा गंदगी निकल चुका है। तो अभी मैं फिर से इसको थोड़ा थोड़ा ऐसे दबा दूंगी ताकि जो भी इसमें डिटर्जेंट वगैरह फंसा हुआ हो और जो भी डस्ट हो वो सब आराम से निकल जाए। और थोड़ा थोड़ा इसको मैं पलट भी दूंगी जितना मैं पलट पाऊँगी। और उसके बाद ये जो पानी है उसको मैं ड्रेन कर दूंगी और सारा इसका पानी निकल जाएगा। उसके बाद अभी मैं ब्लैंकेट को बिल्कुल भी बाहर नहीं निकालूंगी। ड्रेन वाले बटन को हमें ऐसे ही ऑन करके छोड़ देना है ताकि जो भी पानी झड़े धीरे धीरे वो अपने आप ही बाहर निकल जाए। इसको मैं रात भर के लिए इसी में पड़ा रहने दूंगी। अगर आप दिन में धो रहे हो तो दिन में भी आप इसको दो तीन घंटे के लिए पड़े रहने दें। इससे जो इसका पानी होगा धीरे धीरे झड़ के सारा पानी निकल जाएगा। ना ना ही हम इसको ड्राई करने वाले हैं, ना ही किसी की हेल्प से हम इसको धूप में अभी डालेंगे। अभी इसको रात भर मशीन में पड़े रहने देंगे, सारा पानी झड़कर निकल जाएगा। सो गाइस, जब मॉर्निंग हो गई है, मॉर्निंग में आप देख सकते हो कंबल कितना क्लीन हो गया है, कितना चमक रहा है, बिल्कुल नए की तरह चमक रहा है। डस्ट नहीं है कोई भी, इसमें स्मेल नहीं रह गई है और सारे जो गंदगी थी वो बिल्कुल साफ़ हो गई है और कंबल के जो किनारे थे वो काफ़ी गंदे थे, वो भी बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। तो अब मैं इसको धूप में डाल दूंगी सुखाने के लिए, क्योंकि क्योंकि रात भर में इसका सारा पानी निकल गया था। को मैं अकेले भी उठाकर कहीं भी डाल सकती हूँ, क्योंकि अब ये पानी बिल्कुल इसका निकल चुका है और ये बिल्कुल सूख चुका है। तो अब मैं इसको डाल दूंगी, थोड़ा धूप दिखा दूंगी ताकि इसमें जो भी मॉइस्चर है बिल्कुल निकल जाए और अच्छा सा धूप दिखाने के बाद मैं इसको रख दूंगी। सो गाइज, हैवी कंबल को धुलने की ये ट्रिक आपको कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो जरा भी अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ऐसी यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching, take care, bye.